Hello friends, welcome to this YouTube channel. In this video we will know what is history and how do we know about the our past. Guys, इस video में आज हम जानेंगे कि हम अपने इतिहास के बारे में कैसे जानते हैं, कैसे हमें अपने अतीत के बारे में पता चलता है। सबसे पहले इतिहास क्या है, व्हाट इज़ History. गाइस, इतिहासकारों ने कहा है History is a text. इतिहास एक ग्रंथ है जो अतीत में हुई घटनाओं के बारे में हमें बताता है। क्या अतीत में हुई सारी घटनाएँ इतिहास कहलाती है? जी बिल्कुल नहीं। इतिहास वे, वे घटना कहलाती हैं जिनके हमारे पास प्रमाण हैं, एविडेंसेस हैं, जिससे हम पता लगाते हैं कि ये अतीत में घटना वाकई में घटी है। तो आइए इस video में हम जानते हैं इतिहास के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं इतिहास शब्द से। इतिहास शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई? गाइस, इतिहास शब्द की उत्पत्ति हिस्टोरिया नामक वर्ड से हुई, जो एक ग्रीक वर्ड था, यानी कि एक यूनानी वर्ड था। इससे हिस्टोरी शब्द की उत्पत्ति हुई। और सबसे पहले हेरोडोटस, जो एक ग्रीक व्यक्ति थे, उन्होंने अपनी हिस्टोरिका पुस्तक में हमें इतिहास के बारे में जानकारी दी और इसी कारण हेरोडोटस को इतिहास का जनक कहा जाता है। इसे History का फादर बोलते हैं। और इतिहास को जानने के लिए हमें सोर्सेज की ज़रूरत होती है। ये सोर्सेज कई प्रकार के होते हैं। नंबर एक, आर्कियोलॉजिकल सोर्स, यानी कि पुरातात्विक स्रोत। इनमें आते हैं फॉसिल्स, अवशेष, इंस्क्रिप्शन, अभिलेख, मोन्यूमेंट्स, स्मारक, कॉइन्स, सिक्के, स्टैचू, मूर्तियाँ। और इसके बाद आते हैं लिटरेरी सोर्सेस, यानी कि साहित्यिक स्रोत। ये होते हैं दो प्रकार के, रिलीजियस सोर्स यानी कि धार्मिक स्रोत, और दूसरे नॉन रिलीजियस सोर्स यानी कि अधार्मिक स्रोत। रिलीजियस सोर्स में आते हैं रामायण, महाभारत, सामवेद, यजुर्वेद, ऋग्वेद एटसेट्रा। और नॉन रिलीजियस सोर्स यानी कि अधार्मिक स्रोत के अंतर्गत आते हैं चाणक्य का अर्थशास्त्र, कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम, पतंजलि का महाभाष्य आदि। इसके बाद आते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ फॉरेनर ट्रेवलर, विदेशी यात्रियों का विवरण। गाइस, प्राचीन भारत में, इंडिया में बहुत से विदेशी यात्री आए थे, जिन्होंने अपनी पुस्तक में भारत के संदर्भ में लिखा है।
उनमें से एक फाह्यान विदेशी यात्री था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय गुप्त काल में भारत में आया था और पंद्रह साल तक वह भारत में रहा। इसके बाद ह्वेनसांग जो हर्षवर्धन के समय भारत में आया था और वह सोलह साल तक भारत में रहा था। इसके बाद बात करें तो इंडियन History की, यानी भारतीय इतिहास, इसको तीन मेजर पार्ट में डिवाइड किया गया है। इसके तीन मुख्य भाग हैं। एंशिएंट इंडिया यानी कि प्राचीन भारत, नंबर दो मेडाइवल इंडिया मध्यकालीन भारत, नंबर तीन है मॉडर्न इंडिया यानी कि आधुनिक भारत। ऐसा आप बात करें तो एंशिएंट इंडिया की, एंशिएंट इंडिया को फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। नंबर एक है हिस्टोरिक पीरियड यानी प्राद्य ऐतिहासिक काल, नंबर दो प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड यानी आद्य ऐतिहासिक काल, नंबर थर्ड है हिस्टोरिक पीरियड ऐतिहासिक काल। गाइस प्री हिस्टोरिक पीरियड यानी कि इसमें जो हमें इसके टाइम के बारे में पता चलता है तो हमें उत्खनन से पता चलता है, क्योंकि इस काल में कोई लिपियाँ नहीं थी। और प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में हमें लिपियाँ प्राप्त हुई हैं, लेकिन वो पढ़ी नहीं गई हैं, क्योंकि इस टाइम में पिक्टोग्राफी का यूज़ करते थे लोग एक दूसरे से बात करने के लिए। वो चित्र वगैरह प्राप्त हुए हैं तो हमें वे समझ तो वे अभी तक समझ इतिहासकार समझ नहीं पाए हैं। और हिस्टोरिक पीरियड में जो हमें साक्ष्य मिले हैं वो लिखित में है, और इसके बाद से जितने भी लिखित में लिपि मिली है वो आराम से पढ़ी जा सकती हैं। और गाइस फिर से प्री हिस्टोरिक पीरियड को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक स्टोन एज यानी कि पाषाण युग, नंबर दो है कॉपर एज यानी कि ताम्र युग। अब प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड भी इसमें भी दो पार्ट्स हैं। नंबर एक इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी कि ये अर्बन सिविलाइजेशन थी जिसका टाइम पीरियड था twenty five hundred B C to seventy five seventeen five B C यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता। यह एक नगरीय सभ्यता थी जिसका टाइम था पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। और सेकंड है वैदिक सिविलाइजेशन, यह एक रूरल सिविलाइजेशन था जिसका टाइम पीरियड था fifteen hundred B C to six hundred B C. मतलब कि यह एक वैदिक सभ्यता थी जो एक ग्रामीण सभ्यता थी। इसका समय था पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक। गाइस इसके बाद हिस्टोरिक पीरियड यानी ऐतिहासिक काल, इसमें हमें 600 बीसी के बाद लोहा प्राप्त हो गया था, यानी कि आयरन की खोज हो चुकी थी, तो इसलिए इसे आयरन एज भी बोलते हैं। और इसी के साथ साथ 600 बीसी में जो छोटे छोटे जनपद थे उन्होंने बड़ा रूप लेना स्टार्ट कर दिया था और 600 बीसी में हमें 16 महाजनपद प्राप्त हुए, जिनमें मगध सबसे फेमस था, यानी कि मगध सबसे बड़ा एम्पायर था, ये प्रसिद्ध था, जो फिलहाल प्रेजेंट में बिहार में स्थित है। और इसके बाद बात करते हैं स्टोन एज की। स्टोन एज को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, Palaeolithic period, Mesolithic period, Neolithic period. Palaeolithic period मतलब पुरा पाषाण काल। इसमें मनुष्य ने आग की खोज कर दी थी और इस टाइम मनुष्य एक स्थान से दूसरे स्थान पर खाने की तलाश में घूमते रहते थे और शिकार करते थे। और जो इसका टाइम है लगभग फाइव लाख बीसी से एट थाउजेंड बीसी तक। और इसके बाद मीजोलिथिक पीरियड यानी मध्य पाषाण काल। गाइस, इसमें लोगों ने डोमेस्टिकेशन स्टार्ट कर दिया था। वो एक स्थान पर काफ़ी लंबे समय तक रहने लग गए थे। सबसे पहले मनुष्य ने नदी के किनारे रहना शुरू किया था, क्योंकि वहाँ पर पानी भी मिल जाता था और उन्हें पेड़ पौधे से फल भी लेते थे। और जंगल में नदी के पास कोई एनिमल्स पाल पानी पीने आता था तो उसका शिकार भी कर सकते थे। और इसी समय मनुष्य ने एनिमल को पालना स्टार्ट किया, यानी पशुपालन स्टार्ट कर दिया था। सबसे पहले मनुष्य ने कुत्ते को पालना स्टार्ट किया था। इसके समय अवधि है eight thousand B C to four thousand B C, यानी कि इसका जो समय है वो आठ हज़ार ईसा पूर्व से चार हज़ार ईसा पूर्व तक है। इसके बाद बात करें तो नियोलिथिक पीरियड यानी नवपाषाण काल। इसमें मनुष्य ने कृषि स्टार्ट कर दी थी। वो नदियों के किनारे रहता था तो कृषि के लिए पानी भी नदी से मिल जाता था और उसने कृषि स्टार्ट कर दी थी। सबसे पहले मनुष्य ने गेहूं और चावल की खेती स्टार्ट की थी। इसकी टाइम पीरियड की बात बात करें तो इसका टाइम पीरियड है four thousand B C to twenty five hundred B C, यानी कि चार हज़ार ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक। इसके बाद मेडाइवल इंडिया। मेडाइवल इंडिया में हमें दो चीज़ पढ़नी पड़ती है, दिल्ली सल्तनत एंड मुगल डायनेस्टी। जो दिल्ली सल्तनत का पहला राजा था, वो था कुतुबुद्दीन ऐबक। और दिल्ली सल्तनत की टाइम की बात करें तो यह 1206 एडी से 1707 एडी तक चला। और इसके बाद आता है मुगल डायनेस्टी, यानी मुगल वंश। इसका पहला राजा था बाबर। जो मुगल डायनेस्टी थी, ये 1526 एडी से 1707 एडी तक चली और इसके बाद इसका डाउनफॉल होने लगा। अब आते हैं मैटर मॉडर्न इंडिया पर। मॉडर्न इंडिया में मुगल डायनेस्टी का जो डाउनफॉल हो रहा था, वो इस स्टार्टिंग में आता है मॉडर्न इंडिया के, यानी कि मुगल वंश के पतन के कारण। यानी इसका टाइम था सत्रह सौ सात से अठारह सत्तावन। और अट्ठारह सौ पिचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है, जो पहली पॉलिटिकल पार्टी थी। फिर इसके बाद आता है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, अट्ठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। यानी जब से इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तब से 1900 भारत की आज़ादी तक, उन्नीस सौ सैंतालीस तक यह टाइम चला। इसमें अनेक आंदोलन हुए देश की आज़ादी के लिए, बहुत सारे इसमें आंदोलन हुए थे। और आखिरकार 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिल गई थी अंग्रेज़ों से। इसके बाद आता है कंटेम्प्रेरी इंडिया, यानी कि समकालीन भारत, जो इसका टाइम है आज़ादी के बाद का भारत, जो इसका टाइम है उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ एडी तक है। और सब ये जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की उन्नीस सौ चौंसठ में डेथ हुई थी तो उसके बाद यहाँ से इतिहास समाप्त हो जाता है। गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। यदि आपका कोई प्रश्न है तो हमें से कमेंट में पूछ सकते हैं। और इस video को लाइक और शेयर करें। और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you for watching this video.